hiv antibody test के बारे में हिंदी में हम इस वीडियो में जानेंगे। hiv antibody test के अंदर किन किन किस्म के टेस्ट शामिल होती है। इसमें HIV one and two antibody test, HIV ELISA third generation test, HIV rapid test, HIV card test, HIV Tridot test, HIV combat test और गवर्नमेंट के आईसीटीसी सेंटर्स में होने वाले टेस्ट। hiv antibody test का window period क्या होता? सीडीसी यानी कि अमेरिका की सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल के गाइडलाइन के मुताबिक hiv antibody test का window period 3 months होता है। HIV antibody test window period in India, तो किसी भी टेस्ट का विभिन्न देशों में window period different नहीं होता है, वो एक जैसा ही होता है और इंडिया में भी इसका window period 3 महीने का होता है। hiv antibody test accuracy, तो आप एक्सपोजर से कितने दिन के बाद ये टेस्ट कराते हो उस पर निर्भर रहता है कि आपका टेस्ट का accuracy क्या रहेगा। किसी भी इंसान के अंदर एचआईवी का वायरस जाने के बाद एंटीबॉडी बनने की शुरुआत 23 दिन के बाद कभी भी हो सकती है, लेकिन 90 दिन तक सभी पेशेंट्स के अंदर एंटीबॉडी बन जाते हैं। तो यदि आपने ये टेस्ट एक्सपोजर से 3 महीने के बाद कराया है तो आप इसकी accuracy अप टू 100% मान सकते हो। HIV antibody test accuracy at 4 weeks, तो काफ़ी लोग पूछते हैं 4 हफ्ते पे मैं टेस्ट कराऊँ तो उसकी accuracy क्या रहेगी। तो उसकी accuracy काफ़ी कम रहेगी, आपको रिपीट टेस्ट कराना रहेगा। तो बेटर है आप 4 वीक्स पर टेस्ट ना कराएं और सीधा 3 महीने पर टेस्ट कराएं। HIV antibody test after 3 months, आपने एक्सपोजर से 3 महीने के बाद ये टेस्ट कराया है और यदि वो नेगेटिव आ चुका है तो आपको वापस किसी भी किस्म का टेस्ट कराने की आवश्यकता नहीं है। आप यही टेस्ट फाइनल है। यदि आपको कोई सिम्टम्स दिख भी रहे हैं तो वो एचआईवी के कारण नहीं है, इस सिम्टम्स को इसके साथ में ना जोड़ें। एक चेतावनी, एक्सपोजर से तीन दिन के भीतर पीईपी यानी कि पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस मेडिसिन का इस्तेमाल से एचआईवी होने से हम उसको रोक सकते हैं, लेकिन एक्सपोजर से तीन दिन के बाद किसी भी किस्म की दवाई, आयुर्वेदिक हो, एलोपैथी हो, एआरटी मेडिसिन हो, होम्योपैथिक मेडिसिन हो, जीन थेरापी हो या अन्य किसी किस्म की मेडिसिन या हर्बल दवाई हो, उससे एचआईवी को नहीं रोका जा सकता। हमारा मिशन है HIV Exposure से जुड़ा हुआ आपका डर और दर्द को दूर करना, और हमारा विजन है एचआईवी के बारे में आसान भाषा में आपको सच्ची और सही जानकारी देना। मैं HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya पिछले सत्रह सालों में बारह हजार से भी अधिक पेशेंट का कंसल्टेशन कर चुका हूँ। यह चैनल एचआईवी के एक्सपर्ट डॉक्टर द्वारा संचालित है और यहाँ पर जानकारी विज्ञान के आधार पर दी जाती है, लेकिन याद रखिए, समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। कभी भी किसी भी किस्म की जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले HIV AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। एचआईवी के सिम्टम्स के बारे में अधिक जानकारी के लिए लेफ्ट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें और एचआईवी के टेस्टिंग के बारे में अधिक जानकारी के लिए राइट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें। Thank you.